नमस्कार आप देख रहे हैं स्टेट नूज हरियाना और मैं हूँ अमितमन आज हम कानहडवास गाउं के अंदर मौझूद है जो की रेवाडी जिला परिशत के वार्ड नमबर तीन का गाउं है और यहां पर जो सरदारी है वो बैठी हुई है यहां एक पंचायत की गई है एक परतियासी को ले करके और उसी परतियासी के बारे में पूरा का पूरा जो गाउं है वो बताएगा कि वो परतियासी कौन है आज अपने मुझे मैं नहीं बोलूँगा ये गाउं बोलेगा कि कौन पर्तियासी है और क्या ये गाउं उसका समर्थन करता है या नहीं करता है ये इन्हीं के मुझे आप सुनेंगे पहले तो हम इनसे पूछ लेतें कि इस पंचायत का आखिर जो परियोजन है वो क्या है सब आप बताएं कि आज जो ये पंचायत आप लोग कर रहे हैं इसका परियोजिन के देखिए जेला परिशत का एलिक्षन हो रहा है उसमें हमारे कोशनी से जेला जीमन इतेशी जिसे हम लाला के नाम से पोकारते हैं जी वो एक परत्यासी है ठीक है और जो कोसली गाउँ आया है अभी तक बलके प्रत्यासी नहीं है लें कोशली गाउब किवल उसके शमर्थन में पूरा गाहा है इस कानवास गाउब में उनका पूरा सवाकित करता है और कानवास गाह वाले अपने सब ही आदमी हाथ उटा करें जीमनितेशेका समर्थ समर्थन करते हैं और इसको आवस्य कामियाब बनाएं क्योंगे हमारी आनबान की शाहन जी का सवाल है तो क्या पूरा गाउं समर्थन कर चुका है जो तालियों की गड़गडाहट है वह आपको यह महसूस करवा देगी इस तरीके से जो तालिया पीछे बज रही हैं उसी से आ अप अंदाजा लगा सकते हैं कि समर्थन कैसा होगा और भी जो बुजूर्ग हैं चलिए उससे को बाट देंगे बहुत ही जो बातें वह किलियर हैं यहां पर सभी जो गाउं से और भी लोग आएं सर आप एक बार खड़े हो जाएं आप लोग तो मैं एक एक करके इंसे जानना चारूं क्योंकि यह लोग समर्थन मांगने के लिए यहां पर आए हैं सर आप बताएं जब आप यहां पर गाउं के अंदर पहुंचे हैं तो क्या उमीद ले करके आए तो कांदडवास और कोशली में कोई फरक नहीं है कोशली बड़ा भाई है का नहीं हमारी मदद कास्वासन दिया में से बहुत खुश हैं और इस इलेक्शन में लाला और जीवन इतेसी की जीत निश्चीत हैं बिलकुल सर आप बताएं इस भीड को देखते हुए क्योंकि मैं यहां पर युवां की तादाद है वो काफी देख पा रहा हूं जो कि यहां चल पड़ी है कि जीवन हितेसी को भारी महुंत से जिताना है क्योंकि जिस परकार से पिछला कुछ परिदर से है उसमें आज वोटर बहुत समझदार है वोट की चोट से तैयार है देने के जवाब देने के तैयार है और आज हम पूरा कोशली का जन सहलाब हमारे भाई हैं क दने बाद करते हैं इतना समर्थन इतनी तालियां बद रही है लाला भांड जीवन हितेसी में आखिरेसा क्या है ये तो आपको देना चीह है मित जी कि किस परकार ये तो जवाब ही है उनका यही जवाब है कि इतना प्यार जो है उन्होंने जो जनसेवाई की है गवसालाओ लिए वह हमेशा खड़ा रहा है तो इस सब यह जो उनका प्रेम है ना आज कैंडिडेट नहीं है लेकिन आज आप देख रहे हो कि एक-एक आदमी एक-एक हजार का बैठे गुरू जी हमारे बोल रहे थे जिन जो अनमने इतना पड़ें लिखे हैं सारा काम उंचे लिया है तो इनके एक-एक शब्द मोती हैं तो आप यह सारा प्रेम आप देख सकते हो तो उन्होंने कुछ ना कुछ ना कुछ ना क्वालिटी तो है बहुत-बहुत धन्यवाद और पूरी की पूरी जो भीड यहां पे नजर आ रही है उसके मूं से सिर्फ एक ही नाम निकल रहा है क्योंकि बाबा मुक्तैसर पूरी की जो मानता है वो काफी ज्यादा है यहां पे तो आप देख सकते हैं यहां के जो भीड है वो एक सवर के अंदर क्या बोल रही है यह अंदाजा आप लगा ही चुके होंगे और आगे की अपडेड़ु लिए बने रहें हमारे साथ नमस्कार धन्यवाद जय हिंज भारत खुल गया है बेरली कला में एक मात्र होल मार्क का शोरूम हीरा लाल एंडशंस ज्वेलर हमारे यहां सोने चांदी वहीरे का सामान तयार मिलता है वह ओडर देने पर तयार किया जाता है हीरा लाल एंडशंस ज्वेलर्स मसीत वाले, में रोड नजदिक बस्टेंड गाउ बेरलीकला, रेवाडी, कॉंटेक नमबर 7027178038, 9466863187, 9050551652, एक बार सेवा का मोका अवस्य दें।